हेलो class10 स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग अब Geography का जो Manufacturing industry चैप्टर हम कर रहे थे उसमें ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री पढ़ते हैं। Automobile provide vehicle for quick transport of goods, good services and passengers. Automobile जो है वो गाड़ियाँ प्रोवाइड करता है हमें जल्दी सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए, है ना, सामान भी और पैसेंजर्स भी। Truck, buses, car, motorcycles, scooters, three wheelers and multi utility vehicle are manufacture in India at various centres. और भारत में truck, bus, car, motorcycle, scooter, three wheeler और मल्टी यूटिलिटी व्हीकल्स ये सभी भारत के अंदर बनते हैं अलग-अलग जगहों पे। आफ्टर द लिबरलाइजेशन, जब देश में लिबरलाइजेशन हुआ तो coming, the coming in of a new and contemporary model stimulated the demand for vehicle in the market, which led to the healthy growth of the industry, including passenger cars, two or three wheelers. और ये लिबरलाइजेशन के बाद क्या हुआ, नई, नए नए और कंटेम्प्रेरी मॉडल भारत में भी आ गए और इससे क्या हुआ कि डिमांड जो है गाड़ियों की बढ़ गई मार्केट में और इससे इस इंडस्ट्री की हेल्दी ग्रोथ संभव हो पाई है। इसमें कई तरह की गाड़ियाँ बन रही हैं जिसमें पैसेंजर कार्स भी हैं, टू और थ्री व्हीलर्स भी हैं। This industry has experienced a quantum jump in less than 15 years और कई गुना तरक्की हुई है इस कम, इस इंडस्ट्री की पिछले 15 सालों में। Foreign direct investment brought in new technology and aligned the industry with the global development. और एफडीआई आने से, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट होने से अब नई नई टेक्नोलॉजी भी आने लगी है हमारे देश में और इससे क्या हुआ, उस पर सवार होकर ये इंडस्ट्री जो है उसकी मदद से इंडस्ट्री जो है वो ग्लोबल डेवलपमेंट कर रहा है। At present there are 15 manufacturer of passenger cars and multi utility vehicle. अभी हमारे देश में 15 मैन्युफैक्चरर हैं पैसेंजर कार्स के और मल्टी यूटिलिटी व्हीकल के, 9 कमर्शियल व्हीकल्स के, 14 जो है 2 और 3 व्हीलर के। इस तरह से बहुत सारी कंपनी हमारे देश में अब हो गई है। Industry is located around Delhi, Gurgaon, Mumbai, Pune, Chennai, Kolkata, Lucknow, Indore, Hyderabad, Jamshedpur and Bangalore. और ये सभी इंडस्ट्री जो हैं वो भारत के कई हिस्सों में हैं, जिसमें दिल्ली, गुड़गांव, मुंबई में भी है, पुणे जो कि मुंबई के पास है, चेन्नई में है, कोलकाता में है, लखनऊ में है, इंदौर मध्य प्रदेश में है, हैदराबाद, जमशेदपुर जो कि भी झारखंड में है और बैंगलोर। इन सभी जगहों पे ये व्हीकल्स बनते हैं। उसके बाद देखिए information technology and electronic industry.
The electronic industry covers a wide range of product from transistor set to the to tele, uh, television, telephone, cellular telecom, pagers, telephone exchange, radars, computers and many other equipment required by the telecommunication industry. और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री जो है बहुत वाइड रेंज के प्रोडक्ट कवर करता है, जिसमें ट्रांजिस्टर सेट से लेकर टेलीविज़न तक, telephone, cellular telecom, pagers, telephone exchange, radar, computer और अब दूसरी बहुत सारी इक्विपमेंट ये जो कि टेली कम्युनिकेशन इंडस्ट्री में ज़रूरत होती है उसको बनाती हैं। Bangalore has emerged as the electronic capital of India. Bangalore को भारत का इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल माना जाता है। Other important center for electronic goods are Mumbai, Delhi, Hyderabad, Pune, Chennai, Kolkata, Lucknow and Coimbatore. और दूसरे इम्पॉर्टेंट सेंटर हैं इलेक्ट्रॉनिक गुड्स के, वो मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, पुणे, चेन्नई, कोलकाता, लखनऊ और कोयम्बटूर में हैं। 18 software technology park provide single window service and high data communication facility to software expert. और 18 सॉफ्ट सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क भी हैं जो कि सिंगल विंडो सर्विस और high data communication facility software experts को देते हैं। जैसे आपने, आप देखिए यहाँ पर जो दिया है ना सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क, अक्सर एग्ज़ाम में आता है, कोई ना कोई जगह जो होती है वो आ जाती है कि ये इन सभी टेक्नोलॉजी पार्क में कोई भी आ जाएगा एक, कि आप लोकेट करो। तो नोएडा सबसे आसान है क्योंकि ये दिल्ली के ठीक बगल में है, है ना, यूपी और दिल्ली के ठीक बीच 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 की जो लाइन होती है वहाँ पर आप नोएडा बहुत आसानी से कर सकते हो सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क के लिए। और मुंबई भी बहुत आसान है, चेन्नई भी बहुत आसान है जिसको आप लोकेट कर सकते हैं मैप में। भुवनेश्वर जो कि बिल्कुल सी कोस्ट पे है, ये भी बहुत आसान है पहचानना आपके लिए, है ना। तो ये सब जगह ऐसे हैं जो कि बड़ी आसानी से आप चाहे आपसे पूछा जाए कि आप एक सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क लोकेट करो अपने मैप में, एग्ज़ाम में अगर आ जाए तो आप बड़े आसानी से इसको नोएडा वाला तो बिल्कुल ही कर सकते हैं, बिल्कुल पास में। मुंबई भी बहुत आसान है लोकेट करना, है ना, और अगर ध्यान रखेंगे तो बैंगलोर भी आप कर सकेंगे बहुत आसानी से, ठीक है। तो इस तरह से क्या है कि सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क जो है वो क्या करती हैं, जो सॉफ्टवेयर एक्सपर्ट होते हैं उनको बहुत तरह से मदद करते हैं। Major impact of this industry has been employment generation. सबसे बड़ा असर जो इस इंडस्ट्री का पड़ा है वो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन पर पड़ा है। नौकरी बहुत सारे लोगों को इसमें मिली है। Up to thirty one March two thousand five the IT industry employed over one million person. और 2005 के डाटा के अनुसार, अब तो नए वाले डाटा में और भी ज़्यादा होगा, जो 2005 का डाटा है उसमें IT industry में करीब वन मिलियन लोग काम कर रहे हैं। This number is expected to increase eight fold in next three to four years और ये आठ गुना बढ़ जाएँगे तीन चार सालों में, मतलब अब तक तो बढ़ गए होंगे। It is encouraging to know thirty percent of the people people employed in this sector are women और ये बहुत ही उत्साहवर्धक बात है कि थर्टी परसेंट इसमें महिलाएँ हैं, जो यहाँ काम करती हैं उसमें थर्टी परसेंट महिलाएँ हैं। This industry has been major uh, foreign exchange earner in last two to three years because of its fast growing business process outsourcing sector. इस इंडस्ट्री को फॉरेन एक्सचेंज बहुत ज़्यादा मिलता है। पिछले दो तीन सालों में देखा गया है कि इसमें बीपीओ जो अब होते हैं बीपीओ सेक्टर, उसकी वजह से बहुत और बीपीओ सेक्टर का बहुत तेज़ी से ग्रोथ भी हो रहा है, तो इसकी वजह से क्या है, फॉरेन एक्सचेंज बहुत ज़्यादा आ रहा है। The continuing growth in the hardware and software is the key to the success of IT industry in India. अगर ऐसे ही ग्रोथ होता रहा हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का, तो ये IT industry Bharat में बहुत सफलतापूर्वक काम करेगी। Industrial pollution and environmental degradation. अब बहुत सारी इंडस्ट्रीज़ की बात हमने की, अब इसे हमें नहीं बोलना चाहिए कि इंडस्ट्री जो है वो इन्वायरमेंटल पोल्यूशन और इंडस्ट्रियल पोल्यूशन बहुत करते हैं। Although the industries contribute significantly to India's economic growth and development, वैसे तो इंडस्ट्रीज़ जो है वो भारत के इकोनॉमिक ग्रोथ और डेवलपमेंट में बहुत मदद करता है। The increasing the increase in pollution of land, water, air, noise and resulting degradation of environment that they have caused cannot be overlooked. लेकिन इसके साथ साथ इन्होंने बहुत तरह की पोल्यूशन हमारे देश में की है, जिसमें लैंड, वाटर, एयर, नॉइज़ और हुई है, इन सभी सभी चीज़ों की पोल्यूशन हुई है, चारों तरह की पोल्यूशन, लैंड पोल्यूशन भी, वाटर पोल्यूशन भी, एयर पोल्यूशन भी और नॉइज़ पोल्यूशन भी। और इससे क्या हुआ है, एनवायरनमेंट बहुत ख़राब हुआ है और इसे हम ओवरलुक नहीं कर, नज़रअंदाज नहीं कर सकते। Industries are responsible for four type of pollution. चार तरह की पोल्यूशन ये करते हैं, जिनमें air pollution, water pollution, land pollution और नॉइज़ पोल्यूशन है। The polluting industry also include thermal power plant. और पोल्यूशन में थर्मल पावर प्लांट भी पीछे नहीं है, वो भी बहुत पोल्यूशन फैलाते हैं। Air pollution is caused by the presence of high proportion of uh, undesirable gases. Air pollution क्या होता है, जब हवा में अनडिज़ायरेबल गैसेस बहुत ज़्यादा हो जाती हैं तो एयर पोल्यूशन होता है। Such as sulphur sulphur dioxide and carbon dioxide, ख़ास तौर पे सल्फर डाइऑक्साइड और carbon dioxide. Airborne particulate material contain both solid and liquid uh, particle like dust, spray, mist and uh, smoke.
और एयरबोर्न पर्टिकुलेट मटेरियल में दोनों तरह की चीज़ें होती हैं, सॉलिड भी और लिक्विड भी, जिनमें डस्ट होता है, स्प्रे मिस्ट होता है और स्मोक होता है। Smoke is emitted by chemical and paper factory. Smoke या धुआँ जो होता है वो केमिकल और पेपर फैक्ट्री से आता है, ब्रिक क्लिन से आता है जहाँ पर ईंट के भट्ठे होते हैं, जहाँ पर ईंटें बनती है, है ना, रिफाइनरी से आती है, स्मेल्टिंग प्लांट से आती है, burning of fossil fuel in big and small factory, fossil fuel यानी पेट्रोलियम वगैरह जो होता है ये उसको जलाने से बहुत सारी, बहुत सारा पोल्यूशन होता है। एंड स्मॉल फैक्ट, चाहे वो बड़े फैक्ट्री चला इसको जलाएं फॉसिल फ्यूल को या छोटे, सब पोल्यूशन करते हैं। That ignore pollution norm. और आजकल क्या है कि बड़े-बड़े फैक्ट्री भी जो है पोल्यूशन नॉर्म, सरकार ने कानून बनाए हैं पोल्यूशन के ऊपर, इन सबको इग्नोर करते हैं। Toxic gas leak can be very hazardous with the long term effect. और अगर कोई जहरीला गैस लीक हो गया प्लांट से तो वो उसका बहुत ज़्यादा बुरा असर पड़ता है और ये इसका लॉन्ग टर्म इफेक्ट भी हो सकता है। Are you aware of the Bhopal gas tragedy that occurred? आपको याद ही होगा कि पढ़ा होगा आपने कि भोपाल में ऐसी ही गैस ट्रेजेडी हुई थी जिसमें क्या हुआ था, गैस लीक हो गया था, जिसमें बहुत सारे लोगों की मौत हो गई थी। Air pollution adversely affect human health. Air pollution का इंसान के हेल्थ पर बहुत बुरा असर पड़ता है। सिर्फ इंसान ही नहीं, एनिमल्स, प्लांट, बिल्डिंग, एटमॉस्फेयर सबके ऊपर बुरा असर पड़ता है। उसके बाद देखिए water pollution. Water pollution is caused by organic and inorganic industrial waste and effluent discharge into, into rivers. Water pollution तब होता है जब ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों तरह के इंडस्ट्रियल वेस्ट उसको सीधे-सीधे नदियों में बहा दिया जाता है बिना ट्रीट किए हुए। The main culprit in this regard are paper, pulp, chemical, textile, dyeing, petroleum, petroleum refinery, tanneries and electronic industry that let out dyes, detergent, acid, salt, heavy metal uh, like uh, lead and mercury, pesticide, fertilizer, synthetic chemicals with carbon, plastic, rubber, etc. into the water bodies. और क्या होता है, सब जो सब सबसे बड़े इसके कारक हैं वो कौन-कौन से हैं? Paper industry, pulp industry, chemical industry, textile industry, dyeing, petroleum refinery, tannery जहाँ पर चमड़ों का काम होता है, और इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री, ये सभी क्या करते हैं, पोल्यूशन करते हैं। इसके अलावा डाइज बनाने वाले, डिटर्जेंट बनाने वाले, acid, salt, heavy metals, lead, mercury, pesticide, fertilizer, synthetic chem, बहुत लंबी लिस्ट है। Synthetic chemical with carbon, plastic and rubber, इन ये सभी चीज़ें जो जो फैक्ट्री बनाती है वो सब क्या करते हैं कि अपने यहाँ के जितने जो यूज़ करने के बाद जो केमिकल होता है बेकार का, उसको पानी वाटर बॉडीज़ में बहा देते हैं। Fly ash, phosphogypsum, iron and steel slag are major solid waste in India. इसके अलावा fly ash, phosphogypsum, iron and steel slags जो होती हैं, ये भी सॉलिड वेस्ट हैं जो कि भारत में पाई जाती हैं। आपने यमुना जी की हालत देखी ही होगी कैसी है। बस सबसे बड़ा कारण यही है कि ये फैक्ट्री जो होते हैं बिना अपने अपने इसको ट्रीट किए हुए जो भी वेस्ट होता है, चाहे वो वाटर हो जो भी हो, उसको वेस्ट को बिना ट्रीट किए हुए नदी में बहा देते हैं, जिसके कारण यमुना यमुना जी इतनी पोल्यूशन पोल्यूटेड हो गई हैं। Thermal pollution of what Water occurs when hot uh, water from factory and thermal plants is drained into river and pond before cooling. What would be the effect on aquatic life? आप देखिए कि थर्मल पोल्यूशन कैसे होता है। जब वहाँ पर पानी इस्तेमाल होता है, वो पानी बहुत गर्म होता है, है ना, और जब वो फैक्ट्री से निकलता है या थर्मल प्लांट से निकलता है तो बिना उसको ठंडा किए सीधे नदियों में या तालाबों में उसको बहा दिया जाता है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं इतना गर्म पानी जब नदियों और तालाबों में जाएगा तो उसमें रहने वाले जीव जंतुओं की क्या हालत होगी। Waste from nuclear power plant, nuclear and weapon production facility cause cancer, birth defect and miscarriages. Nuclear power plant का जो वेस्ट होता है या जहाँ पर न्यूक्लियर न्यूक्लियर और वेपन प्रोडक्शन होता है, वो क्या करते हैं, उसकी वहाँ पर काम करने वाले लोग या उसके आसपास रहने वाले लोगों में कई तरह की प्रॉब्लम हो जाती है, जिसमें कैंसर हो जाता है, बर्थ डिफेक्ट, जन्मजात तकलीफ, बच्चे को पर, परेशानी होती है, मिसकैरिएज यानी अबॉर्शन हो जाता है, है ना। ये सब कारण है न्यूक्लियर पावर प्लांट का जहाँ होता है वहाँ पर। Soil and water pollution are closely related. Soil और वाटर पोल्यूशन दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। Dumping of waste specially glass, अगर आप वेस्ट है जिसमें ग्लास है, शीशा, और हार्मफुल केमिकल है, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट है, पैकेजिंग और सॉल्ट है, garbage render to the soil useless, ये सब चीज़ें जब फेंक दी जाती हैं बिना बिना उसको ये किए हुए, ट्रीट किए हुए, तो क्या होता है, वो जहाँ जिस मिट्टी पर उसको फेंका जाता है वहाँ की मिट्टी यूजलेस हो जाती है, कि वेस्ट हो जाती है, किसी काम की नहीं रहती। Rain water percolate to the soil carrying the pollutants to the ground and the ground water also gets contaminated. फिर क्या होता है, बारिश होती है तो ये जो फेंक दिया इन्होंने मिट्टी में ऐसे ही वेस्ट को, वो क्या होता है, पानी से गीले हो जाते हैं और फिर मिट्टी से होते हुए अंदर जो हमारा ग्राउंड वाटर है उसमें चले जाते हैं और इस तरह से ग्राउंड वाटर भी पोल्यूटेड हो जाता है।
उसके बाद देखिए noise pollution. Noise noise pollution not only result in irritation and anger. Noise pollution से क्या होता है कि लोग चिड़चिड़े हो जाते हैं, गुस्सा हो जाते हैं। It can also cause hearing impairment. बहुत तेज़ अगर आवाज़ होती है तो लोग बहरे भी हो सकते हैं। इंक्रीज हार्ट रेट, बहुत लोगों को तेज़ आवाज़ से घबराहट होती है। ब्लड प्रेशर, बहुत सारे लोगों का ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है। अमंग अदर साइकोलॉजिकल इफेक्ट, इसके अलावा कुछ मानसिक परेशानियाँ भी लोगों को होती है, मानसिक असर भी पड़ता है। Unwanted sound is an irritant, बहुत तेज़ आवाज़ जो होती है वो इरिटेट करती है। And a source of stress, लोगों को बहुत तनाव हो जाता है। Industrial and construction construction machinery, factory equipment, generators, saw and pneumatic and electric electric drill also make a lot of noise. बहुत तरह की मशीनें भी होती हैं जो बहुत ज़्यादा आवाज़ करती हैं, जैसे फैक्ट्री में इक्विपमेंट होता है, जनरेटर होता है, सॉ जैस सॉ जिसमें लकड़ी काटी जाती है, है ना, न्यूमेटिक एंड इलेक्ट्रिक ड्रिल्स होते हैं, बहुत आवाज़ करते हैं और इससे क्या होता है, बहुत चिड़चिड़ापन लोगों में होता है। कंट्रोल ऑफ एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, अब हम इसको दूर कैसे करें, है ना, कैसे कंट्रोल करें। Every litre of waste water is discharge by our industry pollute eight time the quantity of fresh water. एक लीटर अगर वेस्ट वाटर आप डिस्चार्ज करते हो किसी भी नदी या तालाब में, तो वो अपने से आठ गुना पानी को पोल्यूट कर देता है। How can the industrial pollution of fresh water be reduce? तो हम कैसे इंडस्ट्रियल पोल्यूशन जो फ्रेश वाटर का उसको कम कर सकते हैं। सम सजेशंस are, कुछ सजेशन दी गई है। Minimize use of water for processing by reusing, recycling it in two or more successive stages. आप पानी का कम से कम इस्तेमाल करें, उसको प्रोसेस करें, रीयूज़ करें, रिसाइकल करें, तब आप थोड़ा सा पॉल्यूशन कम करोगे। Harvesting of rain water to meet water requirement, हमेशा ग्राउंड वाटर का या इधर फ्रेश वाटर का इस्तेमाल ना करो, रेन वाटर हार्वेस्टिंग करो। तीसरा है treating hot water and effluent before releasing them in river and pond. Hot water या फिर जो वेस्ट वाटर होता है उसको आप बिना ट्रीट किए हुए नदियों और तालाबों में ना बहाओ। Treatment of industrial effluent can be done in three phases. तीन तरह से आप इन पानी का जो ये होता है वेस्ट वाटर होता है फैक्ट्रीज़ का, उसको आप तीन तरह से साफ़ कर सकते हो, ट्रीट कर सकते हो। एक तो है primary treatment by mechanical means, एक तो होता है मशीन से आप कर सकते हो, जिसमें क्या होता है रिवॉ इन्वॉल्व स्क्रीनिंग, आप स्क्रीनिंग कर सकते हो, ग्राइंडिंग कर सकते हो, फ्लोकुलेशन कर सकते हो और सेडिमेंटेशन कर सकते हो। एक तो ये प्रोसेस है। Secondary treatment by biological process, biological process से भी पानी को ट्रीट कर सकते हैं। Tertiary treatment by biological, chemical and physical process, इन तीनों प्रोसेस से आप पानी को ट्रीट कर सकते हो। This involve recycling of waste water, आप इसमें रिसाइकलिंग भी हो जाता है वेस्ट वाटर का।
Uh, overdrawing of groundwater reserve by industry where there is a threat of groundwater resources also need to be regulated legally. ऐसी जगहों पे जहाँ पर ग्राउंड वाटर कम है और इंडस्ट्रीज़ जो है बहुत तेज़ी से पानी को ज़मीन से निकाल रही है, तो यहाँ पर कानून बनने चाहिए ताकि लोग जो हैं, अ, नियमित रूप से ज़्यादा मात्रा में पानी न निकालें। Uh, particulate matter in the air can be reduced by fitting smoke stack to factory with electro, electrostatic precipitator, uh, fabric filter, scrubbers and, uh, inertial separator. Particulate जहाँ पर धूल ज़्यादा होती है हवा में, उसको कम करने के लिए आप, अ, स्मोक स्टैक्स लगा सकते हो चिमनी में, फैक्ट्री में, है ना। इलेक्ट्रॉनिक, अ, इलेक्ट-, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर यूज़ कर सकते हो, फैब्रिक फिल्टर यूज़ कर सकते हो, स्क्रबर यूज़ कर सकते हो और इनर्शियल सेपरेटर भी यूज़ कर सकते हो। Smoke can be reduce by using oil और gas instead of coal in factory. धुएँ को कम किया जा सकता है अगर आप तेल या गैस इस्तेमाल करो कोयले, कोयले की जगह पे, क्योंकि कोयला जलाने से धुआँ बहुत होता है। Machinery and the equipment can be used and generator should be fitted with silencer. ऐसी मशीनरी और इक्विपमेंट यूज़ करो, अ, करिए जहाँ पर जिसमें साइलेंसर लगा हो ताकि मशीन और जनरेटर ज़्यादा आवाज़ ना करे। Almost all machinery can be redesign to increase, um, energy efficiency. आप अपनी मशीनरी को रीडिज़ाइन भी कर सकते हो ताकि उसकी एफिशिएंसी, उसके काम करने की क्षमता को बढ़ा सको एंड रिड्यूस नॉइज़ और आवाज़ कम कर सको। Noise absorbing material may be used apart from personal use of ear plug and earphone. आप चाहें तो नॉइज़ एब्जॉर्बिंग मटेरियल भी इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि आवाज़ ज़्यादा बाहर ना जाए। साथ ही साथ पर्सनल, अ, रूप से ईयर प्लग या ईयरफोन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। The challenge of sustainable development require integration of economic development with environmental concern. Sustainable de-, development के सामने जो चैलेंज है वो यही है कि कैसे हम इकोनॉमिक डेवलपमेंट और एनवायरमेंटल, अ, जो प्रॉब्लम हो रही है उन दोनों को साथ लेकर चलें। एनटीपीसी ने एक बहुत अच्छा, अ, एग्जाम्पल दिया है लोगों के सामने कि आप ऐस-, इस तरह का काम कर सकते हो अपने यहाँ भी। NTPC is a major पा-, major power, uh, providing corporation in India. NTPC Bharat में पावर प्रोवाइड करती है। अ, it has ISO certificate for EMS environmental management system, uh, 14001। The corporation has, uh, has a proactive approach for perceiving the natural environment. इन्होंने अपना एक तरीका अपनाया है नेचुरल एनवायरनमेंट देखने का। Resources like water, oil, gas and fuel in place where it is setting a power plant. जहाँ पर ये अपना पावर प्लांट लगा रहे हैं वहाँ पर ये सभी चीज़ें देख रहे हैं, है ना, कि वाटर, ऑयल, गैस, फ्यूल कैसा इस्तेमाल वो करेंगे वहाँ पर। This has been possible through, उन्होंने कई तरीके न-, निकाले हैं, उनमें, आ, ऑप्टिमम Utilization of equipment, adapting latest technology. सबसे टेक्निक, सबसे पहले तो उन्होंने नई नई टेक्निक ली अपनाई है। अपग्रेडिंग एग्जिस्टिंग इक्विपमेंट, अपने पुराने इक्विपमेंट को नया अपग्रेड कर दिया है। Minimizing waste generation by maximi maximising ash utilization, अपने वेस्ट जनरेशन को कम किया है। ऐश जो राख होता है उसको यूटिलाइज़ किया है। इसके अलावा providing green belt for nurturing ecological balance, green belt बनाया है ताकि वहाँ पेड़ पौधे लगे रहें। Addressing the question of special purpose vehicle for afforestation, और भी कई तरीके अपनाए हैं जिससे एफोरेस्टेशन हो सके। Reducing environmental pollution through ash pond management, ash water recycle system and liquid waste management. हर तरह की मैनेजमेंट इन्होंने की है पोल्यूशन को दूर करने के लिए। Ecological monitoring review and online database management for all its power station. और इकोलॉजिकल मॉनिटरिंग भी वो करते हैं, देखते हैं कि कि भाई सब कुछ ठीक ठीक चल रहा है कि नहीं चल रहा है, और अपने सभी पावर स्टेशन पर नज़र रखते हैं। तो this the end of the chapter. इसमें भी बहुत सारे एमसीक्यू दिए हुए हैं जिसको आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा, उसके आंसर आपको गूगल पे भी मिल जाएगा, है ना। और इसको वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा ताकि दूसरे बच्चे भी इसका फ़ायदा उठा सकें। Thank you very much.